नागपुर में 29 जून को राज्य के ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने आज उत्तरी नागपुर में 19.5 करोड़ रुपए के 7 विकास कार्यों का उद्घाटन किया। ये विकास कार्य उत्तरी नागपुर की सूरत बदलने की चर्चा हो रही है।
विधायक निधि पंद्रह दशमलव उनासी लाख, उत्तर दलित विकास निधि साठ दशमलव छिहत्तर लाख, दलित वस्ती विकास योजना एक सौ एक दशमलव अड़तीस लाख, नागपुर सुधार प्रन्यास निधि एक हजार सात सौ सत्ताईस दशमलव अड़तालीस लाख रुपए का मुख्य रूप से समावेश है। इसमें उत्तरी नागपुर के ब्लॉक तेरह, चौदह और पंद्रह में विकास कार्य शामिल है। विकास कार्यों में सीमेंट सड़कों, शौचालय ब्लॉकों के साथ-साथ जिम भवन का निर्माण शामिल है। इस योजना में मार्टिन नगर, मौजा नारा, कस्तूरबा नगर, जरीपटका, कल्पना नगर, कलमना, शिवाजी चौक, वनदेवी नगर, यशोधरा नगर, महेंद्र नगर, इन सभी इलाकों में विकास कार्य कराए जाएंगे। इस अवसर पर रत्नाकर जयपुरकर, बंडोपंत टेंभुर्णे, ब्लॉक तेरह के अध्यक्ष सुरेश पाटिल, ब्लॉक चौदह के अध्यक्ष दीपक खोबरागड़े, ब्लॉक पंद्रह के अध्यक्ष मूलचंद मेहर उपस्थित थे। इस समय भूमि पूजन स्थल पर बड़ी संख्या में विभिन्न कार्यकर्ता मौजूद थे। विजया हजारे, ममता सयाम, महेंद्र बोरकर, नेहा निकोसे, दिनेश यादव, सतीश पाली, राकेश निकोसे, जॉन जोसेफ, मंसूर खान, सदाबुद्दीन शेख, मृणाल वाडीचार, नीलेश खोबरागड़े, जितेंद्र गडेकर, मुन्ना पटेल, रोहित इल्पाची, जितेंद्र चौहान, रविंद्र सिंह राणा, सुगतप्रिय मुन, सचिन डोहाणे, सचिन वासनिक, विलियम साखरे, मोहनीस खान, राजेश दीक्षित, दाऊद भाई, माला दीक्षित, अजीज खान, नईम खान, राजेश कोहाड़, दशरथ मालवी, विलेश हुमने, सोहित यादव, उमेश डावखरे, शालिनी धोटे, सोनू खोबरागड़े, जॉन बेग आदि लोग उपस्थित थे।